Hello guys, this is Kartikey Pandey from IIT BHU and you are watching new era online coaching. Guys, आज अपन बात करने वाले हैं कि जो काउंसलिंग टाइम पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो Documents लगने वाले हैं वो कहाँ से होने चाहिए, ठीक है ना, या कैसे बनवाने हैं उन्हें। तो उन सब में सबसे बड़ी बात आती है मेडिकल सर्टिफिकेट की। किसकी बात आती है? मेडिकल सर्टिफिकेट की। तो गाइस मैं सबसे पहले मेडिकल सर्टिफिकेट खोल लेता हूँ और फिर उसके बाद बात करते हैं, ठीक है ना, मेडिकल सर्टिफिकेट के बारे में। तो गाइस मेरे सामने मेडिकल सर्टिफिकेट खुल चुका है, ठीक है ना। अब मेडिकल सर्टिफिकेट में साफ साफ देखिए तो कई चीजों को उसने वैल्यू दी हुई है, ठीक है ना। Name of candidate, identification mark, मतलब कोई मोल और समथिंग, ठीक है ना। मेजर इलनेस मतलब जैसे कैंसर या कोई बड़ी प्रॉब्लम तो नहीं है आपको, ठीक है ना। और हाइट, वेट और आपका ब्लड ग्रुप, ये तो नेसेसरी होता है कहीं भी जाएंगे तो, ठीक है ना। फास्ट हिस्ट्री मतलब आपको प्रीवियस टाइम पे कुछ प्रॉब्लम तो नहीं थी, ठीक है ना। फिर आपका चेस्ट इंस्पायरेशन इनसीएम, ठीक है ना, मतलब कि सांस लेने के बाद और वो सारी चीज़ें, जैसे कि पूरा मेडिकल होता है जैसे फौज वाला, उसी तरह यहाँ पे भी है, ठीक है ना, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब एक बार जब सांस लिया तब और एक बार जब सांस निकाल दिया तब दोबारा। फिर हेयरिंग प्रॉब्लम कोई तो है नहीं, मतलब ये चेक करने के लिए। अब विजन, ये होता है मेन, ये तो हर डॉक्टर कराता है। हमारे टाइम पे क्या हुआ था, मेरा जब हुआ था ना तो ऐसा कराया था उसने कि उसने मेरे सामने रेड कलर, वायलेट कलर, ऐसे तीन चार कलर रख दिए, उसने लिखा, फिर उससे पूछा, मुझसे पूछा कौन सा कलर है, कौन सा कलर है, ये पर्टिकुलर सब चेक करने के लिए यूनिक कलर विजन, ठीक है ना। फिर colour blindness, left eye right eye, ये सारी चीजें वो चेक करता है। अब गाइस नर्वस सिस्टम, ठीक है ना, हार्ट साउंड, ये सारी चीजें जो भी है, एक्स वाई जेड, लीवर, ये सारी चीजें डॉक्टर को पता होंगी। अब बात आती है कि सर ये हम मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाए कहाँ से। तो देखिए मेडिकल सर्टिफिकेट आपको मात्र बनवाना है रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर से, जो रजिस्टर्ड हो, एमबीबीएस हो, ऑथराइज्ड हो। इज इट क्लियर गाइस? या कोई बहुत बड़े एमडी हो, या कोई रजिस्टर्ड डॉक्टर हो, या कोई सरकारी अस्पताल, मेनली तो मैं बोलूंगा कि सरकारी अस्पताल के पे ही जाइए। क्लियर है गाइस? और ये इंडिया है। और मान लीजिए, हाँ एक बात और था, किसी बंदे को मेजर इलनेस है या कोई प्रॉब्लम है, ठीक है ना, तो ऐसा नहीं है कि आपको कोई प्रॉब्लम हो जाएगी आपको एडमिशन नहीं मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। यदि आपको मेजर प्रॉब्लम है किसी चीज पे तो आपको कुछ रिस्ट्रिक्टेड कोर्सेस हैं वहां भी आपको एडमिशन मिल, नहीं मिलेगा। दैट डज नॉट मीन कि आपको एनआईटी या आईआईटी नहीं मिलेगा। So medical certificate is a kind of assurance, ठीक है ना, जो उन, आ, उनको मिलता है। जैसे कोई बच्चा हमारे इंस्टीट्यूशन में पढ़ने आ रहा है तो मुझे पता तो होना चाहिए ना कि इस बच्चे की ये प्रॉब्लम्स हैं, एटलीस्ट जिससे कि मेडिकल ट्रीटमेंट टाइम पे हमें ऑलरेडी कोई प्रॉब्लम हो तो हम उसको सॉल्व आउट कर सके। ये कॉलेज पता करना चाहता है। इस मेडिकल सर्टिफिकेट से वो आपका एडमिशन कैंसिल नहीं करेगा, ये बात याद रखिएगा। हाँ, जैसे कि अब राउरकेला में माइनिंग, ठीक है ना, वहां पे क्या है, वो पर्टिकुलर ब्लाइंड पर्सन को अलाउ नहीं कर रही है। दैट डज नॉट मीन कि वो सारे इंस्टीट्यूशन का एडमिशन रोक देगी।
वो पर्टिकुलर ब्लाइंड पर्सन को अलाउ नहीं कर रही ना, वो पर्टिकुलर पर्सन, वो पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट उस कोर्स में अलाउ नहीं कर रहा, और उसी इंस्टीट्यूट पे और कोर्सेज में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो this certificate does not means कि आपका एडमिशन नहीं होगा यदि आपका सर्टिफिकेट में मान लो यहाँ पे लिख दिया जाएगा कि, अ, अ, बच्चे को ये प्रॉब्लम है, ऐसा प्रॉब्लम नहीं, जो भी सही है वो रियल बनवाइए अच्छे से। अब बात आती है कि आपके सारे Documents में, जैसे कि आपके पास अंडरटेकिंग, तो अब आप सोचेंगे अंडरटेकिंग क्या है, ये सारी चीजें, तो आपको एकदम टेंशन नहीं लेना है। अंडरटेकिंग जाइए, जो बिजनेस रूल में दिया हुआ है उसे डाउनलोड करिए और उसमें जो जो इन्फॉर्मेशन फिलअप करने के लिए बोला है इन्फॉर्मेशन फिलअप करिए। क्लियर है गाइस? और उसके बाद आगे बढ़ जाइए। अब देखिए यहाँ पे I hereby freeze my choice, I, I am willing to accept admission, ठीक है ना, या I am willing to accept admission in any academic program of higher preference in same institute. Clear है guys, that is float option. तो अब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना, कि अंडरटेकिंग बाय जो कैंडिडेट सबमिट होगी उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट पे, उसी में आपको फ्रीज और फ्लोट और ये ऑप्शन चूज करना पड़ेगा। क्लियर है गाइस? तो जो बच्चे मेरे से पूछते थे कि फ्लीट, फ्रीज, फ्लोट और ये जो स्लाइड है ये कहाँ चूज करना है, ठीक है ना, तो वो अंडरटेकिंग में जाके चूज करके वहां पे देना है। क्लियर है गाइस? फिर आपको जो सीट अलॉटमेंट जो लेटर होगा या सीट जो मतलब होगा वो आपको डाउनलोड हो जाएगा आपके जोसा के अकाउंट से, ठीक है गाइस। और फिर जो उसने बोला है लॉक्ड चॉइस का प्रिंट आउट, तो लॉक्ड चॉइस का प्रिंट आउट का मतलब ये है कि जो भी आपने चॉइसेस लॉक करी है उनका एक प्रिंट आउट ले लीजिएगा। क्लियर है गाइस? लॉक्ड कर लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप वैसे भी सेव का भी ले सकते हैं, बट लॉक कर लीजिएगा, मेरा सजेशन है। लॉक का प्रिंट आउट ले लीजिए और वही देगा। अब वो लॉक का प्रिंट आउट लेके क्या फायदा बता रहा हूँ, जो आपको सीट अलॉट हुई होगी गाइस, रिपोर्टिंग सेंटर पे जब जाएंगे तो वो उस पर टिक करते हैं, इसलिए आपसे मंगाते हैं, ठीक है ना, कि लॉक्ड चॉइस लेके आइए कि ये वाली सीट इस बच्चे को मिली है। क्लियर है गाइस? मैं, मेरे साथ जो जो हुआ है, जो मैंने रिपोर्टिंग सेंटर में किया है, वही सारी चीजें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। क्लियर गाइस? अब ये टोकन नंबर क्या है, ठीक है ना, अब इसमें दिख रहा है ना टोकन नंबर क्या है, तो टोकन नंबर इज नथिंग। वहां पे जब जाएंगे तो आपको एक फाइल मिलेगी, फाइल पे ऑलरेडी आपके टोकन नंबर दिया होगा, ठीक है ना, या आपको वहां से एक स्लिप मिल जाएगी, उस स्लिप में जब नाम वहां से अलॉट होगा या जब नंबर अलॉट होगा उसमें जाके आपको सबमिट करना है। क्लियर है गाइस? तो टोकन नंबर कुछ नहीं, वो वहीं पे जाके आपको अलॉट होगा, आपको यहां से भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। क्लियर है गाइस? फिर आपको ट्वेल्थ का परफॉर्मेंस चेक, ठीक है ना, ये यहाँ पे बताया हुआ है कि name of candidate, roll number, ये वो वैसा वैसा, ठीक है ना, आपने कितने कितने मार्क्स पाए, ये ये वो, ठीक है ना, ये सारी चीजें। अब नीचे लिखा हुआ है to be filled by RC official. What is the meaning of that? Meaning of that is कि आरसी रिपोर्टिंग सेंटर पे जो ऑफिशियल्स होंगे उनके द्वारा ये फिल किया जाएगा आपकी मार्कशीट्स को देखने के बाद कि जो आपने किया है या जो भी आपने फिलअप किया है वो सही है या गलत है। क्लियर है गाइस? तो इसमें भी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ये भी आपका बहुत इजी तरीके से हो जाएगा।
ना गाइस आई थिंक सो कि आपके सारे Documents क्लियर ही हैं। फिर जो आपको बोला है कि मार्कशीट और ये सारी चीज़ें, तो आप, आप अपने स्कूल से ले सकते हैं, ठीक है ना। माइग्रेशन सर्टिफिकेट की अभी जरूरत नहीं है किसी भी हिसाब से। माइग्रेशन सर्टिफिकेट की जो रिक्वायरमेंट होगी वो होगी तब जब आपका एडमिशन होगा। क्लियर है गाइस? ना talking about photo identity card, तो आप अपना वोटर आईडी कार्ड ले जा सकते हैं या आधार कार्ड ले जा सकते हैं, ठीक है ना। और इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि ट्वेल्थ एडमिट कार्ड भी ले जा सकते हैं, क्योंकि वो भी it's kind of identity card, क्योंकि उसमें भी आपका कलर फोटो होता है। क्लियर है? फिर स्कोर कार्ड्स, अब पूछा है कि डेट ऑफ बर्थ प्रूफ, तो date of birth proof is nothing but tenth mark marksheet, ठीक है ना। टेंथ की मार्कशीट जो मिली होगी बड़ी सी लंबी सी, उसी को लेके जाइए। क्लियर है गाइस? फिर और सारी चीजें आपकी है ही, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो मेरा मानना है कि शायद तक मैंने आपका डाउट रिलेटेड टू Documents कि क्या कितना कैसे सबमिट करना है और कहाँ से बनवाने हैं, आई थिंक सो कि Documents आपके क्लियर होंगे। क्लियर है गाइस? तो यदि आपकी क्वेरी क्लियर हुई हो तो मैं चाहूंगा कि प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा जिससे औरों की मदद हो सके। और ये बात याद रखिए कि आप चाहते हैं यदि कि मैं और भी काउंसलिंग टाइम पे आपकी मदद करता रहूं लास्ट राउंड तक, तो प्लीज गाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल दबाना मत भूलिएगा। क्लियर है guys? So keep watching us, bye bye, take care, have a nice day.